दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि computer virus क्या होता है और यह किस तरह से हमारे कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाता है? यदि आप कंप्यूटर का यूज करते हैं तो आपको computer virus का नाम ज़रूर पता होगा और शायद आप यह भी जानते होंगे कि यह virus आपके कंप्यूटर में आ जाए तो वह आपके कंप्यूटर के डाटा को पूरी तरह से डिलीट या करप्ट भी कर सकता है। तो आइए जानते हैं कि computer virus क्या होता है, यह कितने प्रकार का होता है और यह किस तरह हमारे कंप्यूटर और डाटा को नुकसान पहुंचाता है। लेकिन दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें ताकि virus की पूरी जानकारी आपको प्राप्त हो, अन्यथा आपके द्वारा वीडियो की एक स्किप पछतावे का कारण बन सकता है। दोस्तों, virus का पूरा नाम vital information resource under siege होता है। आज के इस दौर में पूरी दुनिया के लोग जिस महामारी से लड़ रहे हैं, वो महामारी फैलने का एकमात्र कारण है virus. साफ लफ्जों में कहें तो हमारे जीवन में एक खतरनाक virus की एंट्री हुई है, जिसने हमारे जीवन को तहस नहस करके रख दिया है। इसी तरह जब हमारे कंप्यूटर में किसी virus की एंट्री होती है तो कंप्यूटर और डाटा को तहस नहस कर देता है। कभी कंप्यूटर स्लो तो कभी डाटा करप्ट, डाटा डिलीट तो कभी कंप्यूटर हैंग होता है। इस तरह के बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट होने लगते हैं, जिसका सॉल्यूशन कभी दोस्तों से मांगते हैं तो कभी नेट में सर्च करते हैं। परेशानी हद से ज़्यादा बढ़ जाती है तो फाइनली कंप्यूटर को फॉर्मेट कर देते हैं। कहते हैं ना कि ना रहे बांस न बजे बांसुरी। लेकिन ऐसा कब तक चलेगा? बहुत से लोग सोचते हैं कि शायद हार्ड डिस्क प्रॉब्लम है या शायद कोई और हार्डवेयर प्रॉब्लम है या फिर हो सकता है प्रोसेसर प्रॉब्लम है। दोस्तों, सोचने से बहुत सारी शिकायतें क्रिएट होती हैं। दोस्तों, virus एक छोटा सा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है जो हमारे कंप्यूटर के मेन प्रोग्राम को प्रभावित करता है, जिससे हमारा कंप्यूटर भली भांति कार्य नहीं करता है। सीधी भाषा में कहें तो यह virus हमारे कंप्यूटर प्रोग्राम्स को ख़राब करने के लिए ही बनाए जाते हैं, जिससे कंप्यूटर सही तरीके से काम नहीं करता है और हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है। यानी इसका काम ही है कंप्यूटर को स्लो करना, हैंग करना, कंप्यूटर डाटा को नष्ट करना, डुप्लीकेट करना, रिमूव करना, डिलीट करना और करप्ट करना। एक तरह से समझ सकते हैं कि ये virus हमारे कंप्यूटर में कहीं अपना जगह बनाए हुए रहता है और धीरे-धीरे हमारे कंप्यूटर और उसमें रखे डाटा को हानि पहुंचाता है। जैसा कि अभी बताया, कुछ virus तो इतने खतरनाक होते हैं कि हमारे हार्ड डिस्क को भी ख़राब कर देते हैं। इस तरह के virus यूं ही जन्म नहीं लेता, बल्कि इसे कोई इंसान ही बनाता है। इसका एकमात्र उद्देश्य यह है कि उसके virus से सामने वाला बंदा परेशान रहे। कोई किसी के डाटा या इन्फॉर्मेशन को कॉपी करने के लिए भी तरह-तरह के virus बनाता है। कुछ कुछ virus जिन्हें हम खुद से भी डाउनलोड कर लेते हैं, लेकिन सच तो ये है कि हमें पता भी नहीं कि virus है या नहीं। Virus के बहुत सारे प्रकार हैं, जैसे एक virus है मालवेयर। ये virus क्रैक्ड सॉफ्टवेयर के साथ आते हैं। आप सोच सकते हैं दोस्तों कि जो सॉफ्टवेयर हम यूज करते हैं, पेड सॉफ्टवेयर के बावजूद भी हमें फ्री में क्यों मिलते हैं। वो जो हमें महंगे महंगे सॉफ्टवेयर क्रैक करके देते हैं, इसके पीछे क्या रीज़न हो सकती है? जाहिर सी बात है कि वो क्रैक्ड सॉफ्टवेयर में कुछ कारनामा तो ज़रूर करते होंगे। दोस्तों, ऐसे सॉफ्टवेयर में ही मालवेयर virus होते हैं जो इन्हीं सॉफ्टवेयर के थ्रू इंस्टॉल होते हैं। चलिए जानते हैं मालवेयर कितने प्रकार के होते हैं। पहला virus, दूसरा वॉर्म, तीसरा होता है ट्रोजन virus. दोस्तों, virus का काम क्या है ये आपने तो अभी जान ही लिया है, लेकिन virus के बहुत सारे प्रकार हैं। आइए कुछ खतरनाक virus के बारे में जानते हैं। Number one, boot record virus. दोस्तों, virus में सबसे खतरनाक virus बूट रिकॉर्ड virus है, जो डायरेक्टली हमारे रैम में स्टोर हो जाता है, या फिर कह सकते हैं कि ये computer के बूट सेक्टर में रहता है। जब हम computer में ऑपरेटिंग सिस्टम लोड करते हैं तो ये उसी समय इंस्टॉल हो जाता है, जो लंबे समय तक हमें परेशान करते रहता है, और फिर इससे बचने के लिए वेरीफाइड ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना होता है। Number two, direct action virus. ये virus अपने नाम से ही अपना किरदार निभाता है। ये अपना एक्शन परफॉर्म करने में कोई कसर बाकी ही नहीं रखता। ये virus इंटरनेट से डायरेक्टली डाउनलोड हो जाते हैं और ऑटोमेटिक इंस्टॉल भी हो जाते हैं। यह ऐसा virus है जो सिर्फ एक क्लिक पर डाउनलोड और इंस्टॉल भी हो जाता है और बार-बार computer को हैंग करेगा, रीस्टार्ट करेगा और डाटा को करप्ट करेगा। कभी ड्राइवर करप्ट करेगा तो कभी नेट बंद कर देगा। इस virus को antivirus डिटेक्ट नहीं कर पाता, जिससे हम काफ़ी परेशान होते हैं। Number three, polymorphic virus. दोस्तों, कभी-कभी हम देखते हैं कि हमारे computer में कोई ऐसा डाटा नहीं है जिसकी साइज लार्ज हो, लेकिन फिर भी computer की मेमोरी फुल हो जाती है। जानते हैं क्यों? क्योंकि जिस computer में ये virus मौजूद होते हैं, ये अपने आप को डुप्लीकेट करने लगता है। धीरे-धीरे नए नाम से फाइल फोल्डर क्रिएट करने लगता है, फाइल फोल्डर की संख्या भी बढ़ाने लगता है, जिससे computer की मेमोरी में काफ़ी प्रभाव पड़ता है। नंबर चार, रेसिडेंट virus. दोस्तों, इसके नाम से ही पता चलता है कि ये computer में ही अपना घर बनाकर रहता है। ये अपने ही नाम का डबल फाइल या फोल्डर बनाकर रखता है, ताकि इन केस कभी एक कॉपी पकड़ी जाए या डिलीट कर दी जाए तो ये फिर से computer की किसी दूसरी जगह डबल कॉपी बना सके। और यही वजह है कि हमारे computer में बहुत सारे एरर्स आते हैं। नंबर पाँच, रूटकिट virus. दोस्तों, virus में यदि सबसे खतरनाक virus कहा जाए तो इसे कहना कोई गलत नहीं है। साफ लफ्जों में कहें तो ये हैकरों का साथी है। ये मालवेयर की कैटेगरी में आता है। जब भी हम इंटरनेट से कोई क्रैक्ड वर्जन का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं तो ये उस सॉफ्टवेयर के साथ डाउनलोड हो जाता है और हैकर हमारे computer को हैक करके डाटा यूज करते हैं। इस virus का antivirus की पकड़ में आना बहुत मुश्किल होता है। इससे बचने के लिए रूटकिट स्कैनर यूज करना बहुत ज़रूरी होता है, जो प्रीमियम antivirus के साथ फ्री में मिल जाते हैं।
आइए अब बात करते हैं वर्म्स के बारे में। दोस्तों, वर्म्स भी एक प्रकार का virus ही है जो हमारे computer में अपने आप को जस्ट डबल करने की कोशिश करता है। ये हर फोल्डर के अंदर एक कॉपी बना लेता है। अगर यूएसबी इंसर्ट करें तो यूएसबी में भी आपको ऐसा ही फोल्डर के अंदर इसकी एक कॉपी मिलेंगे। इस तरह जहाँ जहाँ हम पेन ड्राइव यूएसबी यूज करते हैं वहाँ वहाँ अपना कॉपी छोड़ते चला जाता है। दोस्तों, अब लास्ट में बात करते हैं ट्रोजन हॉर्स की। ये virus इतना ख़तरनाक होता है जो हमारे computer से फाइल को डिलीट कर देता है, रिमूव कर देता है और तो और फाइल को करप्ट करने में भी कोई कसर बाकी नहीं रखता। यहाँ तक कि ये हमारे computer के हार्ड डिस्क को भी क्रैश कर सकता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ गिने चुने virus के प्रकार और उनके कारनामे। इनमें से बहुत सारे virus antivirus की पकड़ में जल्द आता नहीं है, लेकिन घबराएं नहीं, जब सवाल है तो जवाब भी होगा। दोस्तों, इन सब वायरसेस को हटाने का एकमात्र उपाय है प्रीमियम वर्जन का antivirus. आप चाहें तो quick heal total security use करें, जो मेरे लिए तो बेटर देन दी बेस्ट है, या फिर मालवेयर बाइट्स यूज करें जो कि आपको नेट से फ्री में मिल जाएंगे। इसे जब यूज करें तो अपने computer में इंटरनेट कनेक्शन ऑन रखें, फिर देखिए virus की किस तरह छुट्टी करता है। ये मालवेयर सिर्फ और सिर्फ चौदह दिनों के लिए ही आपको मिलेंगे, लेकिन टेंशन ना लें, कहते हैं ना डूबते को तिनके का सहारा ही काफ़ी है, ये वही है दोस्तों। फिर भी यदि आपको ज़रूरत पड़ी तो लंबे समय के लिए आपको पे करने होंगे। तो दोस्तों, मेरा विडिओ आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की हर Notification आपको मिलती रहे।